नमस्कार, हम इस समय मौजूद हैं madhubanvidhansbha के क्षेत्र में और हमारे साथ जो मौजूद हैं, मैं उनको बता दूँ कि बहुजन समाज पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी हैं नीलम सिंह कुशवाहा जी। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि कौन से ऐसे मुद्दे हैं 2022 चुनाव को लेकर, ऐसे कौन से मुद्दे हैं 2022 के चुनाव को लेकर जो चुनाव लड़ रही हैं आप।
सबसे पहले तो आप लोगों का स्वागत है हमारी विधानसभा के मुजरा बुजुर्ग गाँव में। और देखिए हमारा तो शुरू से एक ही मुद्दा है, गरीबी, बेरोजगारी और विकास। क्योंकि पिछले दस सालों में हमारे madhubanvidhansbha का मैं गांव-गांव, गली-गली, हर चट्टी चौराहे, हर घर, कोई भी ऐसा घर नहीं बचा है पूरे विधानसभा का जहां मैं ना पहुंच रही हूं। और मैंने यही देखा है कि हमारा क्षेत्र विकास से कोसों दूर है, विकास की बहुत ही ज़रूरत है और हम इसी मुद्दे पे ख़ास तौर से काम करेंगे।
उत्तर प्रदेश में बात करें, खास तौर से देवरांचल की बात कर लें, उत्तर प्रदेश में सपा की सरकार रही है, बहुजन समाज पार्टी की भी कई बार सरकार रही है और जिस तरह से आप बता रही हैं कि यह विकास में कोसों दूर रहे, रीजन क्या रहा है?
रीज़न तो यही है कि हमारे जो भी अभी तक प्रतिनिधि आए हैं, संभवतः वो दूर के हैं और ध्यान नहीं दे पाए हैं। और मेरी कोशिश है, मैं यहाँ स्थानीय हूँ, इसी विधानसभा की निवासी हूँ, दरगाह की रहने वाली हूँ। क्योंकि मैं यहीं की निवासी हूँ तो मैं अपने गांव घर के लोगों का देख रही हूँ किन स्थितियों में है, तो जाहिर सी बात है मेरा ध्यान जाएगा और मैं करूँगी इनके लिए काम।
बहुजन समाज पार्टी की बात कर लें, बहुत बड़ी बड़ी रैलियाँ नहीं हुई, बहुत बड़ी बड़ी सभा नहीं हुई, क्या लगता है 2022 चुनाव के लिए बहुत साइलेंट चुनाव प्रचार चल रहा है बहुजन समाज पार्टी का, रीजन क्या रहा?
अभी कोविड और कोविड के जो नियम हैं उनको ध्यान में रखते हुए और आचार संहिता के नियमों का पालन करते हुए जो भी आदेश मिले हैं उसके तहत हम काम कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं।
क्या लगता है देवरांचल के लिए कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन पे आप अगर यहाँ की जनता आपको चुनती है, विधायक बनाती है, ऐसा कौन सा मुद्दा जो लगा कि सबसे पहले करना चाहिए, कौन सा ऐसा कार्य है जिस पे आप सबसे पहले काम करना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहली बात तो इस बार हमारी सम्मानित madhubanvidhansbha की जनता ने ये पूरी तरह से मन बना लिया है कि हम अप, अपने स्थानीय लोगों को मौका देंगे और विकास की अपार संभावनाएं, विकास हुआ नहीं है, यहाँ जगह-जगह सड़कें हैं, नालियाँ हैं, आवास हैं, बेरोज़गारी है, इन ये सब तमाम मुद्दे हैं जिन पर अभी बहुत काम करना है क्योंकि काम नहीं हुआ है, जनता संतुष्ट है और यही मुद्दे हैं जिनको हम लेकर के आगे चलेंगे।
वोट के समय देखा जाए लोगों के मन में भी यही दिमाग ये चल रहा है, बातें चल रही हैं कि वोट के समय तो प्रत्याशी सारे वादे करते हैं और मगर जैसे ही वोट खत्म होता है प्रत्याशी जीत जाते हैं, फिर संपर्क उनका टूट जाता है लोगों से।
ऐसा नहीं है, आप हमारी विधानसभा के किसी भी, यहाँ हमारे सभी सम्मानित जनता खड़ी हैं, हमारे युवक भाई लोग खड़े हैं, महिलाएँ साथियाँ हमारी खड़ी हैं, आप इनसे पूछिए क्योंकि मैं पिछले 25 सालों से मैं तो एक बहू के रूप में जुड़ी हूँ, हमारा तो परिवार ही यहीं का निवासी है और हम चिकित्सा के क्षेत्र से आते हैं, सेवा भावना तो हमारे धर्म में, हमारे काम में जुड़ा हुआ है और हम इस चिकित्सा के क्षेत्र से उनसे हमेशा से जुड़े हैं, आज भी जुड़े हैं, हमेशा जुड़े रहेंगे।
हमारे चैनल के माध्यम से madhubanvidhansbha के लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
मैं अपनी सम्मानित जनता को यही कहूँगी कि देखिए, पिछले साल आपने देख लिया है, जिसको भी अपना जनप्रतिनिधि चुना है, वो आपके कितने आपकी उम्मीदों पे खरे उतरे हैं। उन्होंने जो वादा किया था, जो वादा करके जिन मुद्दों पे उन्होंने आपका कीमती वोट लिया था, वो वादे लगभग नहीं पूरे हुए। मैं हर अपनी जनता से सभी से मिल रही हूँ और सबकी यही शिकायत है। तो मैं इस बार अपनी जनता से यही गुजारिश करूँगी कि इस बार आप सोच समझ करके अपना वोट दें, उनको वोट दें जो आपके बीच रहते हैं, जो आपके बीच आसानी से पहुँच सकते हैं, जिनके बीच आप पहुँच करके अपनी समस्याओं को रख सकते हैं, आपकी सुनते हैं। आप उनको सोच समझ करके इस बार अपना जनप्रतिनिधि बनाने का मौका दें।
मधुबन की बात कर लें और बहुजन समाज पार्टी की बात कर लें, टिकट बहुत पहले फाइनल हो चुका था आपका, मगर यहाँ पे समाजवादी पार्टी और बीजेपी एकदम साइलेंट है। क्या लगता है, अभी तो ठीक है आपको पूरा मौका मिल रहा है, प्रचार कर रही हैं, जब ये और भी प्रत्याशियों की घोषणा होगी तो ऐसी कौन सी बातें होंगी जिनसे आपको चुनाव में असर डालेंगे?
देखिए, मैं यहाँ की लोकल हूँ, स्थानीय हूँ और जनता ने पूरी तरह से मन बना लिया है कि हमें नीलम सिंह कुशवाहा के ही साथ इन्हीं को अपना प्रतिनिधि बनाना है। फिलहाल तो अन्य पार्टियों के प्रत्याशी जब प्रतिनिधि आएंगे तो देखा जाएगा। हमारी जनता हमेशा से मेरे साथ रही है स्थानीय होने के नाते और आगे भी हमारे साथ रहेगी, ये हमारा विश्वास है।
बात कर लें स्थानीय, आपने कई बार बताया कि स्थानीय और बाहरियों की बात कर लें, ऐसा क्या रहा है कि स्थानीय लोग यहाँ के लोगों का वोट नहीं ले पाते और बाहरी लोग आके वोट लेकर चले जाते हैं?
इस बार आपकी ये धारणा गलत सिद्ध हो जाएगी।
आ, बिल्कुल, तो जाहिर सी बात है, ये थी नीलम कुशवाहा जी, बहुजन समाज पार्टी की अधिकृत प्रत्याशी हैं। अब देखना यह है कि जिस तरह से क्षेत्र में ये घूम रही हैं, अब देखना यह है कि 2022 चुनाव के लिए जनता किसको वोट करती है और किसकी सरकार बनाती है।